बाईस जनवरी को अयोध्या में होने वाली रामलला की प्राण प्रतिष्ठा को लेकर पूरे देश भर में हर्ष का माहौल छाया हुआ है। एक ओर जहां राम भक्तों में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा को लेकर काफी उत्साह नजर आ रहा है, तो वहीं दूसरी ओर भोपाल के मंगलवारा के किन्नर समाज में भी राम के प्रति गहरी आस्था देखी गई है। श्री राम के विराजमान होने से पहले किन्नर समाज द्वारा एक विशाल भंडारा सोमवार को होगा। इससे पहले श्री राम के आगमन के लिए राम नाम के भजन का कार्यक्रम आयोजित किया गया है। रामलला की प्राण प्रतिष्ठा से पहले किन्नर समाज में किन्नर समाज की भी गहरी आस्था देखी गई। किन्नर समाज की गुरु सुरैया ने बताया कि राम के प्रति हमारी गहरी आस्था है, हमारा समाज भी अयोध्या जाएगा। वहीं अन्य किन्नरों ने भी अपनी प्रसन्नता व्यक्त की।
चार सौ छियालीस वर्षों बाद फिर एक बार राम मंदिर का उद्घाटन होने जा रहा है। इस उपलक्ष्य को किस तरह मानते हैं?
हमें बहुत खुशी है कि राम भगवान को तो चौदह साल का ही वनवास हुआ था, वो चौदह साल में लौट आए थे, लेकिन धरती पर तो बहुत सालों बाद लौटे हैं, मुद्दतों कई सालों गुजर गई, उसके बाद अयोध्या आए हैं, तो हमें बहुत बहुत खुशी है।
इस उपलक्ष्य में आप लोग अयोध्या जाएंगे?
जी, हम लोग अयोध्या गए थे, अयोध्या से अभी लौट कर आ चुके हैं, लेकिन हमारे और किन्नर समाज वहाँ पर मौजूद है और हम लोग भी दोबारा जाएंगे। और हम लोगों को बहुत खुशी है कि हम अपनी खुशी बयां ही नहीं कर सकते, इतनी खुशी है। जैसे बजरंगबली ने तो अपनी खुशी बयां कर दी थी, सीना फाड़ के दिखा दिया था, हम तो अपनी खुशी भी बयां नहीं कर सकते, बहुत खुशी है।
लगभग एक लंबे अरसे बाद अयोध्या में फिर राम मंदिर का निर्माण हुआ है और बाईस जनवरी बहुत बड़ा दिन है, उसका उद्घाटन होने जा रहा है। आज सारा देश राममय हो रहा है, क्या लगता है इस उपलक्ष्य को किस, किस तरीके से मनाते हैं आप लोग?
हाँ, हमें बहुत खुशी है कि पाँच सौ साल बाद राम जी अपने स्थान अयोध्या वापस विराजमान हो रहे हैं और इसकी सबसे बड़ी किन्नर समाज को खुशी है। आखिरकार हमारे प्रभु हमारे घर वापस आ रहे हैं तो सबको खुशी है और हम लोग इतने खुश हैं कि हमने दीपों से उनका स्वागत करेंगे। घर की साफ सफाई हमें काफी दिनों से हम लोग लगे हुए थे, दीपमालाएं जलाएंगे, कल पुष्पों से स्वागत करेंगे भगवान का। घर में हम छोटा सा एक फंक्शन करके खुशी मनाएंगे और कल कल के दिन हमारी गुरु सुरैया नायक जी भोपाल में भंडारा करवा रही हैं, जिसमें काफी सारी जनता आएगी। और हम तो सबसे यही दुआ करते हैं, भगवान से भी यही दुआ करते हैं कि विश्व में सभी खुशहाली बनी रहे, सबकी मनोकामनाएं पूरी हो। जय जय श्री राम।